प्रणाष्ट्रमंत्रे एस जैशंकर यान यार उस्ट्रेलिया ब्रिजबे निथ भारताच्या पहिल्या महावाणी जे दूतावासाचा उदघाटन केला। या दूतावासा मुले भारता से क्विंसलेंट राज्या सोबद से संबंध है अधिक बलकट होतील। या भागात शिक्षन और नोकरी साथी व्यवसाय साथी एनार भारत या नागरी कानना तैसा फाइदा होई लश्या अपैक्षा जैशंकर यानी व्यक्त केली। या वेली तानी क्विंसलेंट से गवर्नर और इतर मंत्रें से आभार मादली। या पूर्वी जैशंकर यानी काल क्विंसलेंट यूनिवर्सिटी से चैंसलेर पीटर वर्गीस येंची भेट घेतली या भेटी दर्म्यान तैनी भारत या आउस्ट्रिलिया दर्म्यान चा शैक्षनिक आणी संशोधन विशयक सहकारिया बाबर विचार विनेमाई केला। याईवली तान्नी क्विंस्लिंड युनिवर्सेटीद भारतिय समुदायशी देखिल सम्वाद साथला भारत और अंचे दीर्ग काड़ापसुं घनिष्ट सम्भन असुन गेला दह वर्शात याई सम्भन अमुदाघ बदल जाले असते महाणाले 15 ब्रधान नरेंद्रश मोधी यांचे अस्ट्रेलिया असलिय ले संबंध आनि भारत्य संबोदाय ची भूमी का दोधी देशान मदले संबंध वज़े थारणा रहे असा अनिसामकितल केनबेरा इथ ते आस्टरेलिया से परराष्ट्र मंतरी पेनी वांग यांचा सह परराष्ट्र मंतरांचा 157 वादाच संयुक्त अध्यक्षपत भूशवतिल तसस परराष्ट वेबहार मंतरी जैशंकर आस्टरेलिया चा संसो देला संबोधित करणा रहेत रेजिना डाउन डंडर या भारत अस्ट्रेलिया चा संयुक्तमंचा चा दुसरे सतरे चा उद्गाटन प्रसंगी तेन सहे भाशन होना रहे। दुसरे टप्प्य डॉक्टर जय शंकर सिंगापूर मधे आठवया आसियान गोल मेंच परिशदेला संबोधित करतील। सिंगापूर चा निट्यान सह ते द्वीपक्षिय महत्वाच्य मुध्यानवर आणि भारत सिंगापूर भागीदारी अधिक बलकट करने बाबत चर्चा करना रहे।